हेलो माई दियर फ्रेंड्स हाव यू अल टुड़े हो पहले मैं कह दूँ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मुझे सपोर्ट कीजिए नीचे के सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए और उसके बाद बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए त गल्फ फ्लावर से शुरू किया था गल्फ स्टैल जो फ्लावर सोते मैं असका इस्तेमाल किया है उसको बेस बना कर मैंने पूरा जिजाइन क्रियक किया है पूरा जिजाइन जो है वो काफी Integrate है और काफी खुबसूरत लुक दे रहा है और मैंने कोशिश किया है कि कुछ तो इसलिए मैंने काफी हद तक इसको इंटिक्रेट रखा है ताकि दिखने में अच्छा लगे क्योंकि ऐसे सिंपल डिजाइन्स लोगों को काफी पसंद आते हैं मगर फिर भी यह काफी इंटिक्रेट है तो यह आपके हाथ को लुप भी अच्छा देगा और सिंपल तो यह ह आप लोगों को आसानी भी होगी इसको बनाने में क्योंकि अगर आप लोगों को इलिमेंट पता है तेन यू दो एनितिंग विद तो जोज अएलिमेंट्स आप लोगों को आज का देजाइन कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना और आज मनें कुछ ने टाइब के टेक्स बा आप लोगों को कैसा लगता है मुझे जरूर बताना और मैं ज्यादातर इंटिक्रेट काम इसलिए कर पाते हूं क्योंकि मेरा जो महंदी कौन होता अब लोगों ने देखा होगा मैं हमेशा सेलफिन पेपर वाला कौन जो मैं खुद बनाते हूं यूज करते हूं तो इंटि कौन होने के कारण ही मैं ज्यादातर ऐसे काम कर पाती हूं और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं ऐसे काम कर लेती हूं तो आप लोगों को अगर इंटिक्रेट स्टाइल काम करना है तो प्लीज आप लोग अबना जो महंदी कौन है प्लीज उसको बदल डालिए अगर वने काम कर लोगे होगे प्रैक्टिस करोगे तो आप भी अचयों काम क mám एजिली कर सकते हो और किसी का बनाना है है में र हाद में उप लोगत blues बहाँ बहुत आप असानी होगी तो आज का वीडियो आप लोगो को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना मैं सब के कमेंट का वेट करती हूँ और अगर आप लोगो को कुछ बुरा लगता है तो मुझे माफ कीजिएगा और अगर अच्छा ना लगे डिजाइन तो प्लीज डिसलाइक करो मगर मुझे कमेंट में जरूर बताओ कि क्यों खड़ाब है तो मुझे समझ में आ जाएगा और बाकी सब लोग का मैं कमेंट का बहुत बेस अबरी से इंतजार हर रोज करती हूँ तो आज के लिए इतना ही फ्रेंग्स चलती हूँ लेंगे ने वीडियो के साथ तब तक के लिए टाटा बबाई थ थाएगा बाइग थाएग जाएग